हेलो एगरिकल्चर यानिकी खेती बड़ी जो की पंजाब पटवार देवेच दस नमबर दी पुच्छी जाओगी उसे स्लेबल्स दूं होण आप त्या आंदेवेच रख दे होई अपा एगरिकल्चर यानिकी खेती बड़ी दा पोर्शन स्टार्ट करन जा रहे हैं इत्थे सब तो त्यांदे नाड़ी गल एए है कि आप इत्थे हर रोज एक नमबर इत्थो पक्के करके जा मागी आउँ होण आपा एगरिकल्चर यानिकी खेती बड़ी नूँ होण आपा स्टार्ट करते हैं एगरिकल्चर नूँ पंजाबी दे विच जया पगाल करिये तक खेती बड़ी केंदे हैं ओन एधी परिभाश्य जान दे हां की होंता है थो नुझ सारे न पता है केती बड़ी की होंती है कुझ को बच्चे करदे भी होणके ते कुझ नहीं भी करदे होणगे ते होना आओ एते जिटे नहीं भी करदे हैं सारा होना एते डस्क करते हां जानते हैं, तप साइंस यानिकी ओ विज्ञान, परीबाशा, द साइंस और प्रैक्टिसीज, यानिकी ओ विज्ञान, या फिर प्रैक्टिसीज ओ फार्मिंग, यानिकी खेती करन्द टंग, in Cludding, चिदे विच cultivation of soil यानिकी, मिट्टीनु मिट्टीनु वाना cultivation of soil for case delay growing of crops crops हुँदिया फसल फसल फसला growing of crops फसलानु उगाना अते नाड़ती नाड़ा अपा raring of animals यानिकी, पश्यू आनु भी अपा रख दे हां to provide food food, wool ते होर पड़क्स जिवे milk उगेरा उन जड़े दिन देने animals उनना दे रेरिंग कर दे हां agriculture ते नाड़ नाड़ एन उसारे नू मिला के agriculture केहा जानता है उदे history जित कित्थों word एहे origin होया है एदे बारे एदा meaning की है एदे बारे होना अपा चान करी लवांगे सब तो पहले मैं तो नूँ दस दिना हां कि Latin word ते Greek word की होता है एते मैं Latin word दे बारे दस दिना हां Latin word जिवे एक पाशा है पंजाबी पाशा है हिंदी पाशा है उर्दू भी पाशा है वह में एक Latin पाशा है यानि कि Latin पाशा एक लई गई है उस दे बिच्चों जड़ा की agriculture जड़ा अवर्ड है यह ले आ गया है एदे बिच फर एक्जाम्पल आपा गाल करती हां यह मैं केंदा हाँ आई के एम इन्व आपाँ होने लेटिन पाशा दे बिच लिख दे हाँ वेनी इस नोड में दुबार दे लेख देना हाँ वी ए एन आई एक लेटिन पाशा है और एक दुजी आपा एक्जाम्पल लेने हाँ आई सा मैं देख्या इन्व आपाँ लेटिन पाशा दे बिच लिखना है वी आई डी आई ठीक है इसे तरह ही एक ग्रीक वर्ड होनता है ग्रीक वर्ड इतने मैं लग देना ग्रीक वर्ड इतने ग्रीक वर्ड ठीक है जी ग्रीक वर्ड ग्रीक वर्ड एक ग्रीस पाशा ग्रीक वर्ड ग्रीस पाशा विच्छों ले आ गया है जिसता मीनिंग आपा यह थे एक्जम्पल देते औरते आपा समझेते हैं जिमें मैं इंगलिश दे विच्छ एक वर्ड लिनता हैं क्रैटोज क्रैटोज हाना इनू मैं ग्रीक पाशा दे विच्छ की में लिखांगा इस नूं ग्रीक पाशा दे विच्छ जिमें एके आर ए टी ओ एक ग्रीक पाशा है ठीक है एक इंगलिश वर्ड है वोना पाइदा मीनिक जानते है की हुनता है एक पावर दुझी आपा एक्जम्पल एदी लन्या ग्रीक वर्ड दी ओं इंगलिश वर्ड इससे तरह यह पलेन्या जिमें एन नर्के एन वहन आपा लेटिन ग्रीक वर्ड देविच लेगदे हां जिमें इत्थे वी इत्थे ए और अके ए ग्रीक पाशा है जी नर्के दी ओने एदा आपा मीनिक आ एक आपा लेगदे ने हां एदा मीनिक हुनता है जी टलीप सोना तो नों पता लग्या हुगा कि लेटिन वर्ड थे ग्रीक वर्ड किसनु के देने आपा एग्रीकल्ट्टर देवारी ए09 देवारी जानके लिए नीट्टर वर्ड कित्थों लेगए है तरह जाने अग्रीकल्चर एक लेटिन वर्ड है, लातिनी भाषतों लेया गया है, अगर याजनों एजर भी बोलें दे है, अगर ओधा मतलब होँता है, जी, सोयल, ते इत्थे थो नू कल्चर, यानि की कल्चरा, कल्चरा मतलब बना कल्टीवेशन, यानि की मिठ्टी नू वोना अगरीकस चाही है यानि की मिठ्टी नू वोना उन्हों आप अगरिकल चाह इन देमotomous. ये अफ्akat डैफिनेशन के विचे आही कुछ भिड़िया देमिन हिए अम धन्स केतेया है ४र्ला कल्टिवैशन ओप स्वॉइल यानि अगे मूग कर दे हैं, अगे नाद तक गया जी, Agronomy, Agronomy, और एगरो नोमी एक वर्ड कज़ा ले गया है, एक ग्रीक पश्रा तो ले गया है, ग्रीक वर्ड है, एक ग्रीक वर्ड है, इसता मि लुँ इत्धों तुसी देख सकते हों कि Agros लिखे है, Agros, Agros अंत्लब उन्द आ जी ठेंब मस् ना मतलब हुँता जी टू मैनेज करना ठिक हाजी Open प्र ना मतलब है टू मैनेज ज करना यानि की फेल्ड नू मैनेज करना औ अपा एग्डाउन्मी केंदे हां फिल्ड्नों होना पकिवे मैनेज कर सकते हां या इनली आप मिंदैं znag कि अपा फिल्डबन्मी पफेला जमीन दो युद्ध लोग दे हां तो गोर्प्स गोवज रहां जेड़ी क्रोप्स आपा ग्रोव करती हैं वह उन तो बाद जो भी कम होंते हैं वो एगरोनमी देंट रहा होंता है ठीक है मैंने विकेन है कि थोनु सारे नुए दो वर्ड जेड़ है एगरोनमी एगरीकल्चर दी डेफिनेशन ते एगरीकल्चर वर्ड कितो रीजन होया यह समझ आगया होएगा होना पां अग्गे मूव कर दियां उस तो पहला अग्गे मूव करने तो पहला मैं तो अनुँ दास्तिन आहां कि लेटिन वर्ड ग्रीक वर्ड उनननों याद करना तरीक्का की है गया तो अनुँ एगरीकल्चर दे विच एक एल्ड वर्ड दिखाई दे रहे होगा देख रहे होगा एल यानिकि लेटिन तो लेटिन तुसी याद कर लेना है दुझे वर्ड जी में एग्रोनमी एगरोनमी देविच जी जी दह मतलब ग्रीक वर्ड ठ tra है इस तरह तुसी याद मूव कर दे आ हैं होटी कल्चेर होटी कल्चेर होटी एक कीड़ा वड़ है है यानि कि यह거든 अ ओड़्र चेहां होट्ओ ने की मीनिंग है ॉटी कल्चर यानि कि होक्टत न्योट दो आपके अपां करते विच या बार या आप करतों बार जित्थे आप खाली जगह होंती है ओथे आपां वेजिटेबल्स यह कोई फ्रूट्स वगेरा घ्रो करते हां ओथे अपन गाडन देवेच जड़ा कुछ भी आपां ग्रो करते हां ओननुँ होटी कल्चर के आजानता है ग्रोव करनू अपने कोड़ फ्रूट्स ते वेजिटेबल्स फल ते सबजियां दोने इस ते होटिकल चरते विच आ जान दे हाँ अगला वर्ड है जी पॉमोलोजी जी तेकरे आउग सारे आनो जी दा मतलब ग्रीक वर्ड ठीका जी ग्रीक वर्ड उन एदा मेनिंग समझते हाँ पॉमो पॉमम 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 दा मतलब भगी फ्रूट्स ठीकाई पॉमम दा मतलब फ्रूट्स और इक तोनों एक difference या तोनों एक confusion हो रहे होगा कि अपा होटी कलते विच भी आपा fruits दे गाल किती गई है तो पॉमॉजी दे विच भी fruits दे गाल किती गई है कि एते मैं तोनों अदास दिना हां कि POMM means fruits ते लोगस means याने की लोजी लोजी means study करना या एक को दल है, फूर्ट्स बारे डिस्कस या अधि श्टडी करना ओनुव अपा पमोलीजी कहने है, यह दे विच आपा वेजटेबल्स नुए इंक्लिवड नहीं कर सकते, जे दे विच वेजटेबल्स इंक्लिवड होगी, ते ओना धि कल्टिवेशन भी होगी, ता ओस वर्ड अपना दिने हां, होटी कल्चर, ठीका जी, उमीद है कि यह दो तक धंद सारे नो समझ आ गया होगा, नेक्स्ट वर्ड अपने कोड़ है जी, पैडालोजी, पैडालोजी, सब तो पहलना वेख दें, यह वर्ड केड़ है, यह है जी, ग्रीक वर्ड, पैडो, पैडो मीज प पैड़न दा मतलब होंदा है जी, सोईल, या फिर अर्थ, सोईल या अर्थ, यानकि सोईल्स दे बरे, मिट्टी दे बरे, मिट्टी दे बरे, स्टडी करनू, अपा पैडालोजी कहन दिया, ठीका जी, अगला वर्ड अपने कोड़ा आ जी, ओलेरी कल्चर, ओलेरी कल्चर, एल दसी है थो चाह सकते हो हो एल एल तर मतलब लैटिन है लैर के हुसे ब्लारोडो से Municipal मतलब जिए पोछी होरे गम्ले दुराओी ब्ली आपकर सकती हो एक कि एक सी लेडरी याकर साल हो भी दिविच्वे में होद सि उन्āे费ल शी हुंता है तही लेडर्य कल्च्र अ disfrut अगला वर्ड आजी अपने कोड एक्स्टेंशन तुसी वर्ड सुनेया भी हुगा ते तुसी अगला वर्ड भी सुनेया हुगा अपने पिंडा दे विच्च जादतर अख्टेंशन ओफिसर आउंदे रहें हैं ते जी में कोई सप्रे बारे या और कोई जानकारी तो यानिकि ओ एक्सेंशन ओफिसर है यानिकि वह आवदी जान करी या आवदी कंपनी जान करी आपने तक पहुंचांता है उसे तरह एक्सेंशन वर्ड जिड़ा यूज किता गया है extension ये तुसी याद कर लेना है कि ये latin word यानि कि latin पाशा तो ले आ गया है x दा means out यानि कि बार करना out बार बार ते tension tension दा मिन श्ट्रेचिंग खिचना खिचना यानि कि जानकारी आवदी या आवदी कंपनी दी या जो भी ओप्रसेस ला रहे है वो देबारी आपने कोड़ जानकारी पंचाओंदे है वो एक extension दा काम कर रहे है जिमें अपने कोड़ जिमें अपने सारे करांदे विच्च टीवी मोबाईल्स अकबार जो भी आपना पड़ देखते हैं वो अपने कोड़ जानकारी एक तरह दी जानकारी पंचाओंदे है वो सारा कुछ एक्स्टेंशन दे वर्क दे अंटर आउंदा है वो उस तो अगला वर्ड है जिए अपने कोड़ इकोलोजी ओपने कोलोजी एकोलोजी एक जी तो तुस्सी पhr confident पहला एक грीक वर्ड होनता है यह आद करतना है एकोलोजी इको मींज एकोज तो लेगा जी ओईकोज लेगा होनो்ता है θαौश, खर ब्लेकिल एकोज़िंवाट या फिर एथिसलैश देविच रह रहे हां ते लोगस मीज ओदे श्टड़ी करना जी ठीक है यानि कि अपने वात्तावर्ण देविच ही रहना ओनवा पाँ एकोलोजी कहते हां नेक्स्ट आपाँ मूव कर देहां जी अग्गे वर्ड दिता गया है एंटो मॉलजी जी तो वर्ड तुसी याद करना है जी क्रीक वर्ड एंटो एंटो दा मितलब हुन्द है एंटो मो एंटो मो दा मतलब हुन्द है इंसेक्ट किडे मकोडे या फसला नू जड़े भी इंसेक्ट किडे मकोडे जड़े इंसेक्ट किडे मकोडे जड़े इंसेक्ट किडे मकोडे अपा study करना उन्हों अपा entomology कहने हैं अगे word जी phytopathology ये तुसी सारे word पंजाबी ते विच ता याद नहीं कर सकते तो थो नों English ते विच ही याद करने पैनेगे जी तो word तुसी याद कर सकते हो जी Greek word एक Greek word तो ले आगया है phytopathology फाइटो फाइटो उन्हों मतलब प्लांट एक तुसी एस वर्ड तो समझ रहे होगी photosynthesis ना याद कि प्रकास अंसलेशन करिया ते बारी सुनिया होगा वो खिस ते विच होंदी है प्लांट से विच होंदी है phyton मतलब प्लांट ते पैत्थो पैत्थो ता मतलब उन्होंजे एलिमेट्स पैत्थो मैं तो नो एक समझा देना हां कि अपनी कोई फसल नूँ जिड़ा भी इक पैत्थो जन्स दा कम कर रहे हो तुसी उस फसल नूँ नुकसान कर रहे हो तुसी उस पैत्थो जन्स दी कैटेगरी दे विच आ ज़न दी हो ठीक है अग्गे वर्ड है जी अपने को फ्लोरी कल्चर ये तुसी दसना है कि फ्लोरी कल्चर वर्ड दा मीनिंग की है केड़ी पाशा तो लेया गया है ये तुसी अपने आप तुसी मेनू कमेंट करके कमेंट बॉक्स दे विच टाइप करके तुसी दसना है अग्गे वर्ड है जी साइड जेड़े वर्ड दे पिछे साइड ले क्या हुगा ओस दा मतलब है जी टू किल मार देना ठीक है जी साइड जेस वर्ड दे पिछे साइड ले क्या हुगा ओस दा मतलब है जी टू किल मार देना ठीक है जी हुण मैंतनू एक कुछ तेन चार वर्ड देते होई ने ये तुसी मेनू कमेंट बॉक्स दे विच राइट करके दसना है एक थित वन्हों मैं एक वर्ड समझा देना है एस ता मतलब हुण जाई आतनू फंगस यानि की फंगस नू की करना है जी टू किल फंगस नू किल करना वास्ते जड़े भी केमिकल्स यूज करते है उन्हों फंगी साइड की है जानता है इतने मैं लेख देना है केमिकल्स यूज टू किल फंगस और कार्ड फंगी साइड ओर रसायनिक पदार्थ जेड़े उल्ली नू खतम करन लई वर्ते जान देहन और नू की कहा जान देए फंगी साइड एसे तरह तुसी यूज इस एक्टी साइड हर्बी साइड या और वीडी साइड तुसी यूमेनों कमेंट बोक्स देविच लेखके दसना है अग्गे अपां एगरी कल्चर दी थोड़ी हिस्ट्री बारे जान करी लमागे इस्ट्री देविच थानू पता हुगा कि सब तो पहला मंकी जोकी बंदर जाबी देविच केंदियान ए ग्रेटर देन वान पॉइंट फाइव मिलियन्स इयर एगो ऐसी वस्तु बाद इत्ते सही तरह चालने रहा अब इत्ते स्टार्ट करते हैं इत्त दसना हैं मंकी जड़की रेटर देन वान पॉइंट फाइव मिलियन्स इयर अगो उस्तु बाद जड़ा आया सी का जावा मैन यह उन्हों अपा कहा देने हैं होमो इरेक्टस ठीक है होमो इरेक्टस उस्तु बाद आया सी अपना क्रो मंगन करो मगनन ठीक है उस्तु बाद जड़ा है मोडर मैन मोडर मैन आया सी इन्हों अपना होमो सैपियन्स सैपियन्स के दिने हां हुनदा दशना होमो सैपियन्स इरेक्टस ए वर्ड की मे यह होमो धा मतलब है इस regular सिभण ते सैपियंस सैपियंस ता मतलब है लर्निंग हैबिट लर्निंग हैबिट याद करन दी शम्ता यह हिस्ट्रेजिप सब तो पहला मंकी ड्वेल्प होया सी गा ते जनम ले आसी मंकी मंकी तो बाद जिम जिमे समय जिदा बीददा गया उसे ओवें ओवें मैं ड्वेल्प होल्टा गया उसन फॉपाद मंकी तो बाद जावामेन आया उसन पाद क्रो मंगनन फूर मॉडर मैं मॉडर मैंन होना पास हो हों वो सैपियंस कहने हैं त्нал एये थोड़ी ज़ी मिष्ट्री ज्छी अग्रिकुल्चर दिए तो बात इंपोर्टेन्ट इवेंट्स जघेड। एंपोर्टेन्ट इवेंट्स ओफ एक्रिकुल्च्र दे किड़े किड़े हम वह अपस इत्थ है डिसकस करआंगे 2200 B.C., Before Christ.... Before Christ 2220 B.C. sinner . domestication of fall buffalo and elephants यानि कि fall मज्जा नू ते हातिया नू रखना start किता सीगा 2220 पहला इस तो बाद अगला है जी इत्थे अपा एक चीज रहेगी मिस्प्रिंटिंग है इत्थे अपा इत्थे लेख देना मैं 2320 ये तो उसी साइट ते लेख देना है 2320 पहला कल्टिवेशन होई सीगी यानि कि वई शुरू होई सीगी cotton नर्मे सर्सों नर्मा सर्सों चिकपी एन अधी श्टार्ट होई सीगी यानि कि 3500 पहला कल्टिवेशन ओपटाटो स्टार्ट होई सीगा यानि कि वदी आलू दी वाई या अलू नो उगाना स्टार्ट किता सीगा उस्तों बादे 4000 BC 4000 BC कल्टिवेशन ओफ राईज चौने या धान की धान की जो कल्टिवेशन है या चौने दी जड़ी कल्टिवेशन है वो दी स्टार्ट होई सी उस्तों बादे 1400 BC 4400 BC कल्टिवेशन ओफ मेज मक्की दी स्टार्ट होई सीगी कल्टिवेशन मक्की दी वाई शुरू होई सी मक्की नो गणा स्टार्ट किता सीगा 44,000 4400 BC पहला उस्तों बादे 6000 BC 6000 BC पहला Domestication of Cattles and Pig Cattles word तुसी पोर जगा सुने होगा Cattles दे विच मैं दास दिना तूनू एक Buffalo ते एक उट Camel मर्ज ते उट ये दोनू Cattles दी एंटर Cattles दी Categories दे अंटर नहीं होँदे Cattles दे विच जिमें गां वच्छडा हना गां वच्छडा बल्द एस सारे Cattles दी Categories दे विच होँदे हन् क्यानि कि 6000 BC पहला Domestication of Cattles एपिक सूर एपिक दा मतला सूर उनना दी स्टार्ट होई सीगी अगला जी 7500 BC पहला Cultivation of Cropes केस केस ती होई सी वीट ते बार ले दी कनक ते जों कनक ते जों एक कनक ये ता सारेन पता ही है कि वीट नूं कनक केंदे है कनक ते जों दी फसला दी जडिया कल्टिवेशन स्टार्ट होई सीगे वस्तो अगला है जी 700 BC 7700 BC पहला Domestication केस दी गोट पकरी वोदी स्टार्ट होई सी Domestication अग्या अपने कोड़ है जी स्टासी सो बीसी एटी सवन हंडड़ बीसी विफोर क्राइस्ट Domestication of Domestication of Sheep पेड़ पेड़ पकरियां ओने दी तुसी जडिनेड़नेड़ ही है ज़्यादा दूर नहीं है ओने तुसी याद करने नहीं ए तुसी जड़े इस सारी तुसी जड़े इपोर्ट इवर्स ओफ एगरिकल्चर जड़े ते गए इननों त्यानल एक वारी दो वारी जरूर पढ़ना है इनना विच्चों बहुत कोशन पुछे जा चुके हैं ते पुछे जा सकते भी हैं ठीक है अग्याप गल करांगी जी फादर या फाउंडर ओफ रेवोलिशन यानि की फाउंडर की ने खोज किती रेवोलिशन दिबारे या थे खोज किती ठीक है पहला जी डॉक्टर एमस स्वामिनाथन तुसी सारे ने ये ना सुने हुगा की ये सब्त पहलां वह ग्याँ एः ब्रीडर ने यानी की येण ने कनक देविच्च ग्रीडिंग स्टार्ट करवाई जी हीbe एफ एननों Father of Green Revolution भी के लेई हरी करांती एननों Father of Green Revolution याने की हरी करांती एनने लेँंदी लेघ लेँटिशा इंदीश्ट ते एननु ही वाज ओर्डिड वर्ड फूड प्राइज इन नाइंटीन एटीसेवन गीवन बाई F.A.O. F.A.O. एक ओर्गनाइज़ेशन है एगरिकल्चर थी ओस दे विच ओननाने 1987 यानकी 1960 दे विच ओननानु वर्ड फूड प्राइज ना अवर्ड यानकी सन्मानित कितता सीगा ओस तो अग्गे आजी डॉक्टर एन ए बॉर्लोग एनननु F.A.O. ग्रीन R.E.S. एनननु V.A.O. PH.A.O. Charlotte हरी करांती ताँ F.A.O. किया जांता है पर उनननु इंडियस दे विच हरी करांती लेके आजसी है M.S. स्वामिनाथने थे एननने वर्ड दे विच हरी करांती लेके आयसी है ते यह वाज अमेरिकन वीट साइंस्टिस्ट प्लांट पैथोलोजिस्ट एननों एक अमेरिकन वीट साइंस्टिस्ट ने यानिकी कनक देविच एनने कनक का देविच यह न नने पैतुजंस देबारे श्टढ कितती सी कि पैतुजंस मैं थोनू पहला आँ दस्तों कहां । एक्जम्पल दितो औरते, की हुन्ता पैते चन्स, ते एननु अवर्ड कितता गया, यानि की एननु सन्मानित कितता गया सिगा, ओस्त वगले आजी, वर्डिस खुरियन, तुसी एनना दे सारें इतना पड़े भी होंगे, या किते सुने भी होंगे, ते डॉक्टर वर्डिस कुरियन, फादर ओफ वाइट रेवोडिशन, चिट्टी गरांती, या उनु हिंदी दे वेच्च, हिंदी दे वेच्च, स्फेद गरांती भी कहन दे हन, स्फेद करांती, चिट्टी करांती, या उन आने इंडिया दे वेच्च लेआंदी सी, हिव और्डिड एनना सन्मानीत किते घया सी, मेगा सेसे वाड, उनी सो त्रैट दे वेच्च, उस तो आगले आजी, S.K. वाशल, S.K. वाशल, एक मेज ब्रीटर यानि की मक्की दी ब्रीडिंग्स यानि की एनने दो व्राइटीज नो आपस्ते विच्छ क्रोज कराया सीगा और डॉक्टर और ऐसके वाशल ते मेज ब्रीटर दी तोर्त एह वर्किंग कर रहे है सीमेट एक इंस्टिटूट आई ओल इंडिया क्रोप इंप्रोव्मेट मेज इंप्रोव्मेट प्रजक्ट देखते एह वर्क कर रहे है उस्तो अग्या जी डॉक्टर के अल चड़ा डॉक्टर के अल चड़ा एफादर ओफ एनना नो फादर ओफ गोल्डन रेपोडिशन यानिकी सुनेरी सुनेरी क्रांती दा फादर के अल जानते ने के अल चड़ा नो एंडिया दे बिच इननाने सुनेरी क्रांती यानिकी गो डॉक्टर आरेस प्रोडा फोरेच ब्रेटर फोरेच एदा मतलब थंजा सी ना कि आपा फसला दे नाड़ नाड़ की ग्रोव करते हैं हराचारा उत्थे वर्ड ले गया जी फोरेच फोरेच ग्रासीज उनने उस्ते उते काम किता सीगा डॉक्टर आरेस प्रोडा तुसी बस याद रखना है कि डॉक्टर आरेस प्रोडा या कोई भी जड़ा रेवुलिशनर है उनने किस्ते काम किता सीगा ए फोरेच ब्रीडर डॉक्टर के यल्चड़ा कोल्टर रेवुलिशन इंडिया दे ल्डवार रहा हूँ एक international wheat breeder है विक अग सन्हें में गल करते हैं डॉक्ट्ब्र GS खुश बार है डॉक्टोड hr जीयस खुश है राइस अट यहोरी राइस याने की चोने हमें तर शहला हूं में काम किता शारा जने बर्यास उन्हाने जोन किता शाररा सं Euro Puestoश vee प्रोफेसर लॉंग पिंग्ड युवान एक चाइना दे प्रोफेसर है लॉंग पिंग्ड युवान वो फादर ओफ हाइब्रेड राइस ने हाइब्रेड राइस दाउनानों फादर के हाज आदा है एर आइस ब्रीडर सी हाइब्रेड राइस तो सी पड़्या हुगा इस तरह चिड़ा भी हाइब्रेड है एच बी एच बी वन हाना हाइब्रिड भाजरा इस तरह इना ने हाइब्रिड राइस ते कम किता सी इस तो बाद असी गाल करांगे रैवोलुशन्स अग्रिकल्चर देविच केड़ी-केड़ी रैवोलुशन्स आई यां सी क्यां सब्याँ पहला चेड़ी-केड़ी रैवोलुशन आईएस विजी यां सी ला केसल ना रिलेट कर दीश यां । सब्या चेड़ी-क्रांथी-क्रांथी-क्रांथी-क्रांथी ज़्यादा हुई सी इस करके उनों वाइट रेवलिशन के हज जंदा है उस तो अग्या है जी ब्यू रेवलिशन निल्ली क्रांती फिश मच्ची दी मच्ची मच्ची दो अतपादन इत्थे होया जी गा ना गल कर kya new revolution आता गया है उउससों अगला है जी ब्राउंठ एक दन ऑ ब्राउंठ एक फ्रयंड फूर्द दी प्रॉशेसिंग या फर्व प्रडक्षन ब्रसैसंग नहीं फूर्ड प्र्रॉशेसिंग दाटशनो इसओं काक प्रड़क्षन इसे आम बदीवी आपा प्रोफेसर आवो सवरी प्रोसेसिंग किती है सारा फ्रोड प्रोसेसिंग दे अंदर आयां द्यृ पैकेड दे बिच चीजा वेगे 大 automate चाहर पाया होया या दुद पाया हुआ वेग दियों आहोर वी सारे प्रोसेसरिघ्म, बप्रोसेसिंग दे हो उस तो बादे ग्रे रेवलीशन फ़र्टिलाइजर यानिक खाद खादा उतपात नहों याशी सबतो ज़्यादा तहां अगरके उनों ग्रे रेवलीशन तर्णा दित्ता गया है उस बादे यल्दो रेवलीशन पिली करांती पीली क्रांती ओइल सीड्स यह मस्टर्ड हो गया ना मस्टर्ड वगेरा और भी ग्रोप्स जड़ियां ओल सीड्स दे रिलेटेट ने ओल सीड्स दी प्रोडक्शन है उसा अब तो ज्यादा होई सी उस केटेगरी नो यलो रैपोजिशन दना जिता गया सीगा तो सलम tract ळाल करांती लाल करांती लाल करांती तुमैटो तुमैटो टमातर यह Дार ऱमतमेट करनला जादा होई सी दोन दी प्रोडक्शन देली जादा होई सी एसकर क्योँ अदर हेहा बीर बुस्यों दाना दिता गया है वोस्त अलाजी बींक रएवसेशं को गुलाबी रएवसेशं कहा ही है कुछ ऑसद में भी करह दिता है क्रांती है है टेलियोघि और से प्यास दी जड़ी परडख्शन है वह स्जादा हुई स्था था करके उनुं पिंक Рेपलीरिस द नहीं दितता गया है गोल्डन रेवलिशन यह मैं थ bacon दूल पहला दस्क यहां की सुना नहीं है जड़ी है करन्त द आई सीगी ऑफृ कि ऐसे से प्रूट दी पर्ड़क्षण यानकी फला दी फल्फरूड छेड़े बिसी हुद्धे ओने प्रड़क्षण सब तो ज़ादा है सी ता करको ना गोडन रीपोजुट ता ना देता गया है वह सूद आप लेंगे हैं गोल्ड करांथी गोल्ड करांथी यह तुसी अपने आपने अभी दे विच लेखे देना है मैं तो नू एदी PDF करणा की सेंड कर दूँगा ते तुसी दे विच्चों पड़ लेण है क्योंकि एदे विच्चों एक नंबर या दो नंबर दापक का कम होन थोड़ा हो चुक्या है तो नू स्टाटिक तो भी पता लग गया होएगा कि पिछले पेपर दे मकाबले एस वीडियो दे विच्च काफी कुछ जिड़ा आपनों याद करनों या सोनननों मिले है राउंड रिपलेशन पोटेटो हाओ दी पर्ड़क्शन सब्तों चाहदा होई इस आलू और डिपर्ड़क्ष्टन उसनों सब्तों चाहदा होई पुल्ट्री पॉल्ट्री पॉल्ट्री पादा हे जित्थे एक अपम्रग और रंग देयां वह पोड़ी फार्म क्यादी ने अंडियां दी प्रड़क्शन या फिर पॉल्ट्री सब तो ज़्यादा देखेगे इसी ओ प्रड़क्शन उन्हों सिल्वर रेवोडिशन देंटर लेया गया है उस तो अगे ब्लैक रेवोडिशन काली क्रांती एक प्लांट है जिदे विच्छों की है एक फ्यूल निकलता है जिमें डीजल पेट्रोल अन्हीं दिथा आते हैं आपा बायो फ्यूल यूज करते हैं बायो फ्यूल जो ट्रॉपा ये डीजल पेट्रोल निकलता ही वब ये उन्हों डीजल पर्ट्रोल ये यूज करसकते हैं ते बायो फ्यूल जो ट्रॉफा का भी प्रडक्शन ज्यादा होई सो उस नो नू प्लैक्ड रेवोडिशन दे विच रख्या गया है उस तो अग गया जी Rainbow Revolution पूरा सेक्टर एग्रिकल्चर देवे जिड़ा Rainbow Revolution देवेच आउंदा है ठीक है वो सब प्रभानी Revolution प्रभानी Revolution पिंडी पिंडी दी production सब तो ज्यादा हुई सी वो उसनों प्रभानी Revolution दी कटगी दिविच रख्या गया है होना अपा एग्रिकल्चर दी कुछ एग्रिकल्चरल कुछ इंस्टिजूट्स दे ना ने वो अपा याद करते निया क्योंकि अपनु पता नी भी कोशन कित्थों भी आ सकता है ठीक है ता घर के अपा छटते कोश्व नी ते बाणा हात स्लेबस नू भी नी पाण। अपा उत्तो उत्तो करते जाना है ता जो अपनी तस नंबर जो पक्के हो जान। पहले इंस्टिचूट आजी IARI Indian Agricultural Research और वड़ा रिसर्च इंस्टिचूट ए पुस्सा दे बिच है गिया जी नू डेली दे बिच पुस्सा एक जगा दना है वो थे एजडिया इंस्टिचूट है गिये IARI तुसी आनु याद करना है Indian Agricultural Research इंस्टिचूट उस्तो आगले जी NDRI National Dairy Research Institute नेशनल Dairy Research Institute ए जी करनाल दे विच हर्याना जित्थे वी Dairy या Animals दे नाल रिलेटर जडिकला हागी वो करनाल दे विच हर्याना दे विच हर्याना दे विच अगला है जी SCIFE Central Institute of Fisheries Education ए जी मुंबाई दे विच मुंबाई कित्थे माहराष्ट्रा दे विच अगला है CARI याउनू कारी भी बोल दिन दे या Central Agricultural Research Institute ए जी पोर्ट ब्लेयर पोर्ट ब्लेयर एक अंडमा एंड निकोबार दे विच जगा दना जी पोर्ट ब्लेयर ओत्ते है Central Agricultural Research Institute स्तापित किती ही अगला है जी सीफेट सीफेट तुसी ना सुनेया भी होगा तेनू जानदों भी होगे यह Central Agricultural Institute of Post-Harvest Engineering and Technology तो ध्यान दे विच है पंजाब ठीक है उन्हें एदी ब्रांच जड़ी है अब और दे विच भी है सीफेट उस्त बाद आई सीफेट बैंक ओफ इंडिया नहीं है यह जात्ती आज़ी शूगर केंग ब्रीडिंग इंस्टिटूड कित्य है कोइंप टूर एवर्ड तुसी याद रखना है यह इन्हों त्यानार पढ़ना है क्योंकि एवर्ड ता जड़ा यूज़ा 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 आ गया है स्पेशली शुगर केंद देविच यह तामिल नाड़ो देविच है क्योंकि शुगर केंज थी शुगर केंज गन्ने गन्ना के दिने आज़ा गन्ना एधी जड़ी वराइटीज ने उस सारी कोईबटूर हाइब्रेड वन एटीएट नाइटीटीटू यह शुगर केंद दिया यानि की गन्ने दिया वराइटीज ने किसमा वराइटीज नूँ अपने कोड़ और ने जिमें एम बी पी जी आर एक नूँ एक स्पेन करते ना है नाशनल दूरो नाशनल दूरो ओफ प्लांट जनेटिक रिसोर्सिज एक थाई ए न्यू दिल्ली दे वेच्चाई न्यू डिली ए नैशनल ब्यूरो नैशनल ओकमंटा नाशनल बुरो फ अनिमल जनिटिक रिसोर्सिज एर अपने करनाल देविच हर्याना करनाल हर्याना एत उसी तिन मेंनु कुमेंट बोक्स देविच दसनी है एत सारे नुपता ही है कित थे की फुल फॉर्म है दी उमेद करता हां तोनु एव वीडियो चंगी लग्गी होएगी ते अग्ये जेड़ा अभी अपना एक जन्नल लैगरी कल चता देड़ा पोर्शिन है वो एक नवी वीडियो जनाड लैके हाजीर होँआगा मैं सत्यावां मोहण मेनु देव इजाजत ते जिन्नानु एव कमेंट शेर ते सब्सक्राइब भी एनों जुरूर करेओं एस वीडियो नू होना पां तिन्ने अविश्राम ते ओके थेंक यू टेक कियर